लोग आने वाली सरकार जो है वो कांग्रेस की बनाएंगे और राहुल गांधी जी प्रधानमंत्री बनेंगे। राहुल जी ये जो यात्रा है ये देश जोड़ने के लिए कर रहे हैं। राहुल जी ने कहा है कि मैं ये वोटों के लिए मैं ये यात्रा नहीं कर रहा हूँ।
तासीर तो पूरे हिंदुस्तान की बदल रही है। पूरे हिंदुस्तान के अंदर लोगों का कांग्रेस पार्टी की ओर रुझान हुआ है।
भारत जोड़ो यात्रा लगातार चल रही है, चाहे कोहरा है, धुंध है, बरसात है, लगातार चल रही है। बड़े बड़े नेता रा जयराम रमेश जैसे केंद्रीय मंत्री से लेकर हरियाणा के कैबिनेट मिनिस्टर तक, पूर्व मंत्री आपने देखे होंगे। यहाँ पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा सीएलपी लीडर है, वो भी आपने देखे होंगे। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे क्षेत्रीय नेता हैं जो लगातार इस यात्रा को कामयाब बनाने के लिए दिन रात लगे हुए हैं, बिना किसी ठंड के परवाह किए, बिना किसी और समस्या के वो प्रवाह किए लगातार लगे हुए हैं। क्षेत्रीय नेता है, उन्हीं के कंधों पर जिम्मेवारी है कि हरियाणा में कामयाब ये भारत जोड़ो यात्रा हो। उन्हीं में से एक है संदीप नेताजी। सबसे पहले स्वागत है भारत आज पर।
Thank you Bharat team के सभी देखने वालों को आपका आभार, आप आए इतनी कड़कती ठंड के अंदर। जिस तरीके से हमारे नेता आदरणीय राहुल जी, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र जी और तमाम हजारों हजारों की संख्या में जो चल रहे हैं और इतनी कड़ाके की ठंड में तमाम पत्रकार साथी जो इस यात्रा में जुड़े हैं, उनका विशेष तौर पर धन्यवाद है।
जी, ठंड में आपके नेता चल रहे हैं, आप लोग भी मेहनत कर रहे हैं कंधे से कंधा मिलाकर, क्या लगता है कुछ प्रभाव पड़ने वाला है? क्योंकि हरियाणा की तासीर शायद कुछ बदलती जा रही है, कांग्रेस से छिटकती जा रही है, कांग्रेस से दूर होती जा रही है अब जनता।
नहीं, तासीर तो पूरे हिंदुस्तान की बदल रही है। पूरे हिंदुस्तान के अंदर लोगों का कांग्रेस पार्टी की ओर रुझान हुआ है। हमारे नेता आदरणीय राहुल जी के प्रति लोगों का जो प्यार है, अथाह जो प्यार है, आपने देखा होगा कि जब यात्रा कन्याकुमारी से चली, उसके बाद चाहे तेलंगाना हो, चाहे महाराष्ट्र हो, राजस्थान हो, यूपी हो, हरियाणा, हरियाणा में आपने देखा कितनी तगड़ी रैली थी। और अभी आप देखो, कल यात्रा में आपने देखा होगा कि आप तो चल ही रहे हैं कि कितने हजारों लोग सड़कों पे, चाहे मजदूर हो, किसान हो, दुकानदार हो, मतलब समाज का हर एक, हाँ, हर एक तबका।
तो कहा जा सकता है भारत जुड़ रहा है कहीं ना कहीं, अब लगातार कांग्रेस का कुनबा बढ़ता चला जाएगा।
निश्चित तौर पे इसमें तो कोई कोई आश्चर्य नहीं है, because सर्दी का मौसम है, सवेरे छः बजे चल पड़ते हैं राहुल जी और तमाम यात्री। उसके बावजूद आप देख सकते हैं जब छः बजे नेता को देखने के लिए लोग सड़कों पे हजारों हजार लोग आते हैं, तो निश्चित तौर पे तो बदलाव की एक है।
कहीं फैन फॉलोइंग बढ़ती जा रही है, अब वोट में तब्दील हो पाएगी ये फैन फॉलोइंग 2024 में?
बिल्कुल, इसमें तो कोई आश्चर्य नहीं, क्योंकि जिस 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 तादाद में लोग आए हैं वो निश्चित तौर पे ये है कि भारतीय जनता पार्टी की नीतियों से परेशान है और लोग चाहते हैं कि जिस तरीके से जात और धर्म की राजनीति से ऊपर उठ के डेवलपमेंट, शिक्षा, रोजगार, इन तमाम मुद्दों के ऊपर बात की जाए।
और मतलब देश के अंदर एक इन्होंने माहौल क्रिएट किया कि जाति, धर्म, इन तमाम चीज़ों के अंदर देश को उलझा के रखा है, परंतु अब लोग इस चीज़ से उब चुके हैं और तमाम देशवासी चाहते हैं कि इकट्ठे मिलकर राहुल जी और कांग्रेस पार्टी को मजबूत करें।
चलिए, शुभकामनाएं रहेगी 2024 के लिए। एक और नेताजी हैं। नेताजी, सबसे पहले आपका नाम परिचय मैं जानना चाहूँ।
मैं हरमनदीप सिंह विर्क, हल्का मेरा प्यो है और मैं इंडियन यूथ कांग्रेस में प्री एनओ भी हूँ।
जी जी। आ, जब यात्रा आपके हरियाणा में प्रवेश की गई है तो कुछ बदलाव देखने को मिल रहा है क्या? सिर्फ युवा ही जुड़ रहे हैं या फिर हर तबके का व्यक्ति, हर उम्र लिहाज का व्यक्ति इस यात्रा के साथ कांग्रेस के साथ जुड़ने के लिए तैयार बैठा है?
सर ऐसा है, आपने देखा होगा पहले चरण में यात्रा जब राजस्थान से नूह मेवात में आई थी तो हजारों लाखों की संख्या में चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी व हमारे पीसीसी अध्यक्ष उदयभान जी के नेतृत्व में वहाँ हजारों लोगों ने वहाँ यात्रा का स्वागत करा और लोगों का जो जोश है वो देखने लायक था, क्योंकि बीजेपी ने पूरे देश में जो एक माहौल जाति को आपस में बांटने का, धर्म को आपस में बांटने का एक जो माहौल क्रिएट कर रखा है, तो राहुल जी उसी उद्देश्य के साथ चल रहे हैं कि ये जो माहौल बीजेपी ने क्रिएट कर रखा है, हमने वो माहौल जो है वो तोड़ना है। और
नेताजी, नेत, राहुल जी ने अपना काम कर दिया, शिद्दत से 135 136 दिन हो गए वो कर रहे हैं। अब जिम्मेवारी आपके कंधों पर होगी, जो लोकल नेता है उनके कंधों पर होगी कि ये जोश बरकरार रखना है 2024 तक। क्या कर पाएंगे आप लोग?
ऐसा है, पहली बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि राहुल जी ये जो यात्रा है ये देश जोड़ने के लिए कर रहे हैं। राहुल जी ने कहा है कि मैं ये वोटों के लिए मैं ये यात्रा नहीं कर रहा हूं, लेकिन अगर हम बात करें लोगों का, आम लोग जो हैं वो खुद राहुल जी से जुड़ रहे हैं। राहुल जी की नीति जो है वो जिस नीति के साथ चल रहे हैं कन्याकुमारी से कश्मीर तक,
तो 2024 तक जोड़े रख पाएंगे ना आप लोग?
जी बिल्कुल बिल्कुल। मोदी सरकार की गलत नीतियों से लोग इतना परेशान हैं, लोग आने वाली सरकार जो है वो कांग्रेस की बनाएंगे और राहुल गांधी जी प्रधानमंत्री बनेंगे।
चलिए, बहुत बहुत बढ़िया। देखिएगा, अब लगातार राजनीति नहीं करना चाहते हैं इस पूरे मसले पर। कहते हैं कि वो-, वोट के लिए ये यात्रा नहीं है, भारत जोड़ने के लिए है। लेकिन ये तो देखना होगा कि जब 2024 का रण छिड़ेगा तो तब क्या इस भारत जोड़ो यात्रा को भुनाया जाएगा या फिर इसको बिल्कुल गौण कर दिया जाएगा और नए मुद्दे, नए मसले लेकर 2024 के तख्त पर पहुंचा जाएगा। वो भी आपको भारत आज दिखाएगा। बने रहना होगा भारत आज के साथ। कैमरामैन सहयोगी कार्तिक के साथ मैं यशपाल कंचन।